हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज के दिन का पहला वीडियो तो आप सभी लोगों को पता ही है किस टॉपिक से रिलेटेड रहने वाला था। यस, आज के दिन की अगर हम लोग बात करें तो adani ग्रुप के ऊपर ही हर किसी का फोकस यहाँ पे रहने वाला था, चाहे उनके पास इसके शेयर रहे या ना रहे। सो adani ग्रुप से रिलेटेड आपको पता ही है कि सबसे पहले ओपनिंग कैसे होने वाली थी इन कंपनीज के शेयर्स की, उसके ऊपर फोकस था। देन ड्यूरिंग द मार्केट ये शेयर्स कैसे ट्रेड करेंगे उसके ऊपर फोकस था। एंड उसी के साथ साथ Supreme Court में यहाँ पे सुनवाई क्या होगी, SEBI अपनी रिपोर्ट पेश करेगी या नहीं करेगी, तो उसके बाद Supreme Court क्या जवाब यहाँ पे देता है, उससे रिलेटेड क्या आउटकम निकल कर आता है, एंड उसके बाद शेयर में क्या रिएक्शन देखने को मिल जाते हैं, इसके ऊपर भी हर किसी का फोकस था। सो क्या क्या चीज़ें अभी तक हुई है वो आपके सामने मैं रखने पसंद करूंगा एंड स्टेप बाय स्टेप जाएंगे। जैसे कि अगर हम लोग बात करें निफ्टी फिफ्टी की बात करें, ठीक है, ओवरऑल परफॉर्मेंस जो रहा है वो बिल्कुल न्यूट्रल रहा है, ना तो ज़्यादा तेज़ी ना तो ज़्यादा गिरावट। हालांकि हम देख सकते हैं जो शुरुआत हमने एक्सपेक्ट की थी कि गैप डाउन हो सकता है, प्रेशर आ सकता है निफ्टी में, क्योंकि जब भी adani ग्रुप में हम लोगों ने इस प्रकार की चीज़ें देखी है कि इश्यूज से रिलेटेड हम कह सकते हैं नेगेटिव खबर देखी है, तो इंडेक्स लेवल पे भी हम लोग को वो पैनिक थोड़ा बहुत देखने को मिल जाता है, क्योंकि इसके पीछे का रीज़न बहुत ही साफ है। यस, बैंक निफ्टी बहुत भारी कर्जा है उनके ऊपर एंड इसके चलते सरकारी बैंक्स बैंक निफ्टी के ऊपर हम लोग को अच्छा खासा प्रेशर क्रिएट होते हुए देखने को मिल जाता है। एंड ऐसे ही कुछ हम लोग को शुरुआत होते हुए देखने को मिली जो कि बिल्कुल एक्सपेक्टेड चीज़ थी। देन अगर हम लोग बात करें इंडिविजुअल स्टॉक्स के हिसाब से, तो जो खबर आई थी वो स्पेसिफिकली adani port से रिलेटेड थी। हाँ, इनके जो ऑडिटर थे, स्टैट्यूटरी ऑडिटर Deloitte, उन्होंने यहाँ पे रिजाइन किया था। एंड रिजाइन की भी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो उन्होंने कुछ कंसर्न रेस करके रिजाइन यहाँ पे किया था, जो कि यूजुअली नॉर्मल मार्केट की अगर हम लोग बात करें तो अच्छी खबर यहाँ पे मानी नहीं जाती है। तो ये भी एक्सपेक्टेड था कि आज के दिन adani port में यहाँ पे हम लोग को गैप डाउन ही देखने को मिलेगा, उसके बाद और ज़्यादा गिरावट हो सकती है। एंड ओवरऑल अगर हम लोग देखा जाए तो परफॉर्मेंस कैसे रहेगा इसके ऊपर फोकस था। तो नेट गिरावट की बात करें तो दो सवा दो परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। तो शुरुआत जैसे एक्सपेक्ट किया था वैसे ही देखने को मिला है। देन उसके बाद और ज़बरदस्त गिरा था, चार पाँच परसेंट के आसपास गिरावट देखने को मिली थी। एंड उसके बाद जैसे आपको बताया था कि पहले गिरेगा, फिर बाद में नॉर्मल परफॉर्मेंस रहेगा, एंड बाद में Supreme Court की आउटकम क्या आएगी, जो सुनवाई यहाँ पे चलेगी, उसके ऊपर बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती है। एंड उसके बाद हम लोग को एक रिकवरी देखने को मिलेगी। तो कुछ वैसा ही चार्ट पैटर्न हम लोग को adani port में भी बनते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। एंड सिर्फ adani port की बात नहीं, जितने भी adani ग्रुप के अगर आप शेयर्स देखोगे, एंटरप्राइज की बात करें तो साढ़े तीन परसेंट गिरा है, सबके चार्ट पैटर्न वैसे ही कुछ हम लोग को देखने को यहाँ पे मिले हैं। अगर मैं फॉर्मेलिटीज आपके सामने कर दूँ तो आप देख सकते हैं adani पावर की बात करें तो सेम चार्ट पैटर्न आपको देखने को मिलेगा। विलमार की बात करें डेढ़ परसेंट की यहाँ पे भी गिरावट है। देन एनर्जी सोल्यूशन की बात करें, जिसको हम लोग पहले ट्रांसमिशन के नाम से जानते थे, वहाँ पे भी तीन परसेंट के आसपास की गिरावट है। टोटल गैस की बात करें तो ऑलमोस्ट दो परसेंट की गिरावट देखने को यहाँ पे मिली है। ग्रीन की बात करें तो दो परसेंट, एन डी टी वी में भी गिरावट, सीमेंट में बात करें तो अंबुजा सीमेंट एंड ए सी सी, सब में हम लोग को गिरावट थोड़े फार देखने को यहाँ पे मिल चुका है।
सो, ठीक है दोस्तों, जैसे मैंने कहा ये तो फॉर्मेलिटीज़ यहाँ पे हो चुके हैं जो कि हम लोग ने एक्सपेक्ट किया था, वैसी कुछ चीज़ें देखने को यहाँ पे मिली। हाँ, ये बात भी उतनी ही सच है कि थोड़ा सा बड़ा एक्सपेक्टेशन था कि ज़्यादा गिरावट हो सके करके, हाँ, बट उतना गिरावट हम लोग को ज़्यादा देखने को नहीं मिला। ठीक है, ये तो हो गया एक पॉइंट नंबर वन। देन दोस्तों पॉइंट नंबर टू जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन सा? ऑब्वियसली कि SEBI को बोला गया था कि बॉस आप इन्वेस्टिगेशन कीजिए और अपनी रिपोर्ट पेश कीजिए, आज फोर्टीन तारीख है। सो SEBI की अगर हम लोग बात करें तो Supreme Court की अगर हम लोग सुनवाई की बात करें दोस्तों तो यस, ड्यूरिंग द मार्केट ही हम लोग को कुछ खबरें देखने को यहाँ पे मिली थी जो कि Supreme Court में यहाँ पे चल रही थी। तो SEBI ने क्या यहाँ पे रिपोर्ट पेश कर दी? तो दोस्तों वो सवाल का जवाब है नहीं। मतलब तो दोस्तों SEBI ने यहाँ पे कहा है कि हम प्लीज़ हमें और पंद्रह दिन का टाइम दीजिए, मतलब उन्होंने एक्सटेंशन और यहाँ पे मांगा है, कितना? केवल पंद्रह दिन का। ठीक है, तो अगर आप यहाँ पे आर्टिकल को भी देखोगे तो ड्यूरिंग द मार्केट ये खबर सामने यहाँ पे आई थी कि SEBI seek fifteen days extension and उन्होंने रिक्वेस्ट किया है कोर्ट को कि आप थोड़ा सा इतना एक्सटेंशन यहाँ पे दे दो, और इसके पीछे का उन्होंने रीज़न भी अपना यहाँ पे पेश किया है। सो रीज़न के चलते हम लोग कह सकते हैं कि ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, ईजिली इनको एक्सटेंशन यहाँ पे मिल सकता है करके। सो देखा गया तो उन्होंने कोर्ट में क्या बोला है कि कुल मिला के अगर देखा गया तो SEBI ने आ, मतलब कोर्ट ने कहा था कि SEBI को इन्वेस्टिगेशन कीजिए एंड कुल मिला के चौबीस मैटर है। ठीक है, चौबीस ऐसे मैटर्स है जिसको एग्जामिन करना है एंड इन्वेस्टिगेट यहाँ पे करना है। एंड इस 24 में से अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो बताया जा चुका है कि कोर्ट में कि 17 ऐसे मैटर है दोस्तों जो जिनका इन्वेस्टिगेशन एग्जामिनेशन कंप्लीट यहाँ पे हो चुका है, मतलब वो रेडी हो चुके हैं। सो 24 में से 17 गए तो बचे कितने? सात मैटर। तो ये सात मैटर से रिलेटेड बातें क्या हुई है, तो इन सात मैटर्स को अगर हम लोग डिवाइड करें तो तीन हिस्सों में डिवाइड करना पड़ेगा, एक है चार, एक है दो और उसके बाद है एक। इन टोटल फोर टू वन कितना हो गया, सात हो गया। तो इससे रिलेटेड कुछ अपडेट्स उन्होंने यहाँ पे कोर्ट के सामने यहाँ पे रखे। जैसे कि अगर हम लोग बात करें तो SEBI ने कहा है कि कुछ चीज़ें, मतलब सब कुछ तो हमारे हाथ में तो होता है नहीं, तो यहाँ पे सबसे पहले उन्होंने कहा है कि एक ऐसा मैटर है जो कि फॉरेन एजेंसी के ओर से हम लोगों को रिप्लाई आना बाकी है। ठीक है, मतलब हम लोग इंतज़ार कर रहे हैं एंड एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि पंद्रह दिन के भीतर भीतर, ठीक है, हम जो इन्वेस्टिगेशन यहाँ पे कर रहे हैं तो पंद्रह दिन के भीतर भीतर उनके ओर से हम लोग को रिप्लाई यहाँ पे आ जाए करके, तो वो अभी तक रिप्लाई नहीं आया है। तो साथ में से ये एक मैटर अभी भी पेंडिंग है। ठीक है, तो उसके पहले हम लोग कैसे अपनी रिपोर्ट सबमिट करें, ठीक है। देन अगर देखा गया तो बचे कितने, छः मैटर्स यहाँ पे बच गए। सो बचे हुए छः मैटर्स में से अगर हम लोग बात करें तो जैसे कि आपको बोला था फोर थ्री वन करके, फोर टू वन है करके, तो चार की अगर हम लोग बात करें तो बताया जा रहा है कि उनकी जो रिपोर्ट है, ठीक है, उसमें भी इन्वेस्टिगेशन यहाँ पे जारी, तो जो रिस्पेक्टेड जो अथॉरिटीज़ रहती है उनके ओर से कंप्लीट अप्रूवल आना यहाँ पे थोड़ा सा बाकी है, वेटिंग यहाँ पे चल रहा है करके, मतलब SEBI ने अपना काम किया है वो ऐसे यहाँ पे बोल रहे हैं।
जो अथॉरिटीज़ के ओर से यहाँ पे अप्रूवल आएगा वो फिलहाल तो पेंडिंग है, वो भी पंद्रह दिन के अंदर अंदर आ जाएगा, ठीक है। तो ये पाँच हो गए। और रिमेनिंग टू मैटर्स की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो वो यहाँ पे फिलहाल चल रहा है, एडवांस स्टेज पे उसका इन्वेस्टिगेशन यहाँ पे जारी है, वो भी हम लोग कह सकते हैं कि समवेयर अराउंड पंद्रह दिन के अंदर अंदर यहाँ पे खत्म हो जाए। सो कुल मिला के बात करें तो चौबीस में से सत्रह चीज़ें कंप्लीट हो चुकी है, सात चीज़ें पेंडिंग है और वो भी सात चीज़ें पंद्रह दिन के भीतर भीतर कंप्लीट हो जाएगी। और उसमें से एक मैटर तो विदेशी है, जहाँ से हम लोगों को वहाँ की जो रेगुलेटर है, ठीक है, उनके ओर से हम लोगों को अप्रूवल, मतलब जो भी इंफॉर्मेशन हम लोगों ने पूछी है वो यहाँ पे उसका जो भी जवाब है वो आना यहाँ पे बाकी है। सो जैसी ये चीज़ें सामने यहाँ पे आ जाएगी तो कंप्लीट 24 में से 24 मैटर का यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन हो जाएगा, रिपोर्ट कंप्लीट हो जाएगी और वो हम लोग आपके सामने यहाँ पे रख देंगे। सो इसके लिए कृपया आप हमें और 15 दिन का एक्सटेंशन दीजिए। ये SEBI ने फिलहाल तो क्या किया है, Supreme Court के पास ये रिक्वेस्ट यहाँ पे की है। सो देखा गया तो ज़्यादा दिक्कत यहाँ पे नहीं होगी करके, ठीक है। तो यहाँ पे यूजुअली इनको एक्सटेंशन यहाँ पे मिल जाएगा एंड इसी चीज़ के चलते अभी हम लोग कह सकते हैं अगर एक्सटेंशन यहाँ पे सारी चीज़ें हो जाती है जो कि 99% मिल ही जाएगी, ठीक है। अभी इतना सब कुछ यहाँ पे हुआ है तो डेट तो यहाँ पे दी जाएगी। तो उनतीस अगस्त ये सबसे इंपॉर्टेंट दिन फिर वापस यहाँ पे आ जाएगा। हाँ, अभी उस दिन पे क्या हो जाता है वो देखना पड़ेगा यहाँ पे, बट येस फिलहाल तो ये चीज़ें हमारे सामने आती हुई देखने को मिली है। मतलब जो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि आज रिपोर्ट SEBI पेश करेगा, हाँ तो उन्होंने पेश नहीं किया। अभी बताया ना कि सात मैटर अभी भी पेंडिंग है, तो पहले कैसे बोल दे कि सब कुछ क्लीन है या नहीं है करके। तो उनतीस अगस्त फिलहाल तो अभी हम लोग चेक करेंगे, शायद से मंगलवार है, मैंने चेक किया था कि मंगलवार का दिन यहाँ पे रहेगा, तभी पता चलेगा कि क्या होता है करके। नेक्स्ट एपिसोड की बात करें तो सो ठीक है, बाजार का अभी पूरा फोकस अगर हम लोग बात करें इस दिन पे यहाँ पे रहने वाला है। और इसी चीज़ के चलते हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि कोई फाइनल कंक्लूजन तो हम लोग को आज के दिन देखने को यहाँ पे नहीं मिला, ठीक है। तो हम कह सकते हैं वापस थोड़ी सी हम लोग को रिकवरी देखने को यहाँ पे मिली है। सो, अगर देखा गया तो हम कह सकते हैं अभी ये तारीख बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी, उस तारीख पे वापस adani ग्रुप के शेयर्स यहाँ पे फोकस में यहाँ पे रहेंगे। एंड प्लस अगर देखा गया तो जैसे मैं ओपनली पहले भी बोल चुका हूँ कि ये पॉलिटिकल फुटबॉल यहाँ पे बन चुका है, और ये पॉलिटिकल फुटबॉल ये जो शब्द है ना वो मेरा भी नहीं है, किस, किसी आर्टिकल को मैं वहाँ पे पढ़ रहा था तो किसी ने इसका इस्तेमाल किया था, ठीक है, जो बिल्कुल फिट यहाँ पे बैठता है कि जो भी पॉलिटिकल पार्टी है हर किसी को सत्ता में आना होता है, तो यहाँ पे वो adani से रिलेटेड ये खेल अपना यहाँ पे प्ले करेंगे और जो गोल करेगा आपको पता ही है उसके जीतने के चांसेस यहाँ पे बढ़ सकते हैं। तो इसी के बीच में हम कह सकते हैं कि रिटेल इन्वेस्टर फंस सकते हैं, इसलिए मैंने आप लोगों को कहा था कि संभाल करना। हाँ, ट्रेडर वाले लोग जा सकते हैं, ट्रेडिंग तो किसी भी स्टॉक में हो सकती है, बट इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम लोग बात करें एटलीस्ट इलेक्शन खत्म होने तक तो आप लोगों ने इंतजार यहाँ पे करना चाहिए, इतना तो मैं आप लोगों को यहाँ पे कह सकता हूँ। अभी देख लेते हैं उनतीस तारीख को क्या होता है, और इस बात से भी मुझे कोई शौक नहीं लगेगा कि उनतीस तारीख के पहले भी कोई रिपोर्ट के ज़रिए, कोई सोर्सेज के ज़रिए कोई ऐसी खबर आ जाए मतलब आप समझ रहे हो कि बहुत सारी ऐसी ऐसी चीज़ें यहाँ पे आती रहती है, तो भी मतलब कोई शॉकिंग वाली बात यहाँ पे नहीं होगी। सो ये देखने वाली बात होती है कि क्या होता है करके अभी नेक्स्ट यहाँ पे हियरिंग में वही एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ रहेगी। एंड उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें वो बाकी के स्टॉक्स कवर करना रह गए थे, जैसे कि LIC की बात करें वो भी सेम ऐसे ही चलते हैं। adani ग्रुप में गिरावट तो इसमें भी गिरावट, उसमें रिकवरी तो इसमें भी रिकवरी, सेम इसका एक और भाई कौन सा है, State Bank of India. So ये भी हम लोग को सेम वैसे ही कुछ चलते हुए देखने को मिल जाता है। गिरावट तो वैसी थी बट रिकवरी में तो SBI हम लोग को ज़्यादा चलते हुए देखने को यहाँ पे नहीं मिला। एंड फाइनल अगर हम लोग बात करें तो यस हमारा इंडेक्स, तो इंडेक्स भी वैसा ही कुछ यहाँ पे चलता है क्योंकि एंटायर बैंक निफ्टी को वो थोड़ा बहुत इंपैक्ट यहाँ पे करवाता है through PSU banks. So same pattern हम लोग को सबके चार्ट पैटर्न में वैसे ही कुछ देखने को यहाँ पे मिले हैं। अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो आपको adani के शेयर्स भी ऐसे ही देखने को मिलेंगे, गिरावट फिर बाद में रिकवरी तेजी और आखिरी क्षण पे वापस थोड़ी सी गिरावट। आप चेक कर लेना, आपको 90% चार्ट पैटर्न ऐसे ही देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। सो ठीक है दोस्तों, जितनी भी बातें अभी तक सामने जो आई थी वो मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रखी हुई है और मैंने इसके पहले भी आप लोगों को कहा है, बार बार कहा है, लिख कर बोला है कि ये चीज़ें इतनी जल्दी ख़त्म होने वाली नहीं है, ये इलेक्शन तक ये चलने वाला है, इसको बहुत ज़्यादा ड्रैग यहाँ पे किया जाएगा। ठीक है, तो ये पॉइंट भी आप लोगों ने दिमाग में फिट करके यहाँ पे रखना चाहिए। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो आप चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया, प्रॉपरली कमेंट्स में मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।